नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, ऋषभ पंत को मैच हारते ही आई KL Rahul की याद, बीच मैदान में ही बैठकर रोने लग गए ऋषभ पंत। जी हां, बहुत ध्यान से वीडियो को देखिएगा, मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे ऋषभ पंत पूरी तरह से टूट गए इस मुकाबले को हारते ही, क्योंकि ऋषभ पंत की कप्तानी में पहली बार टीम इंडिया कोई टी मुकाबला खेलने के लिए उतरी थी। पहली पारी के बाद तो ऐसा लग भी रहा था कि शायद जिस तरह से टीम इंडिया ने परफॉर्मेंस की है, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, ईशान किशन, श्रेयस अय्यर, तमाम बल्लेबाजों ने बेहद ही शानदार बल्लेबाजी की है। लग रहा था कि टीम इंडिया बहुत ही शानदार तरीके से इस मुकाबले को जीत जाएगी। ऋषभ पंत ने सोचा भी नहीं था कि उनको अपने पहले ही करियर के टी मुकाबले में जब वो भारत के लिए कप्तानी करेंगे तो उनको हार का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा हो गया है। और दोस्तों, ऋषभ पंत बीच मैदान में ही बैठ गए थे, रोने लग गए और उन्होंने KL Rahul को याद किया। मैच के बाद इंटरव्यू में सीधे सीधे आज ऋषभ पंत ने कहा है कि हमें KL Rahul की बहुत ज़्यादा कमी खली है, KL Rahul की कप्तानी की कमी खली है और KL Rahul अगर होते तो शायद हमारी टीम ये मुकाबला जीत जाती। तो क्या कहा है ऋषभ पंत ने, चलिए मैं आप सभी को इस वीडियो में बताता हूं। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं पूरे मुकाबले की कि आज का मैच किस तरह का रहा। जी हां, आपको बता दें टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में पांच मैचों की सीरीज का पहला टी मुकाबला खेला गया, जहां पर साउथ अफ्रीका ने टॉस जीता और फील्डिंग करने का फैसला लिया। ऐसे में भारत को पहले बल्लेबाजी करना था। भारत की तरफ से आज ईशान किशन और ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करने के लिए आए थे। ईशान किशन ने 48 ही गेंदों पर छिहत्तर रन जड़ दिया। अपनी बेहद ही शानदार पारी की बदौलत ईशान किशन टीम इंडिया को एक बड़े टारगेट की तरफ लेकर जा रहे थे, लेकिन आज ऋतुराज गायकवाड़ ज़्यादा कुछ खास कर ना सके। इन्होंने सिर्फ 15 गेंदों पर 23 रन बनाया और अपनी पारी को बड़ी पारी में बदल ना सके। वहीं श्रेयस अय्यर ने अच्छी पारी खेली 27 गेंदों पर 36 रनों की, लेकिन श्रेयस अय्यर थोड़ा स्लो खेल गए क्योंकि शुरुआत इनको बहुत अच्छी मिली थी। एक समय ऐसा था जब ये सिर्फ 10 गेंदों पर ही 25 रन बना चुके थे, लेकिन उसके बाद इन्होंने 27 गेंद पर सिर्फ 36 रन बनाया, तो कहीं ना कहीं बाद में ये हल्का धीरे हो गए। इन्होंने अपनी पारी में एक चौकों के साथ साथ तीन छक्का भी लगाया। इसके अलावा ऋषभ पंत ने 16 ही गेंदों पर उनतीस रन जड़ दिया। जी हां, ऋषभ पंत की बहुत शानदार पारी थी ये, दो चौके और दो छक्के भी लगाए, जबकि हार्दिक पांड्या ने सिर्फ 12 गेंदों पर 31 रन जड़कर दिखा दिया कि अभी भी हार्दिक पांड्या के अंदर बहुत क्रिकेट बची है, इनके अंदर मैच खेलने की भूख है। दिनेश कार्तिक को सिर्फ दो गेंद मिली और वो सिर्फ एक रन ही बना सके। तो कुल मिलाकर टीम इंडिया ने 211 रन बना दिया पूरे 20 ओवर में चार विकेट के नुकसान पर। अब ऐसे में साउथ अफ्रीका को पूरे 212 रन बनाना था मुकाबला जीतने के लिए, तो सिंपल सी बात है कि ये इतना आसान नहीं था। साउथ अफ्रीका को भी शुरुआती झटके लगे, क्विंटन डिकॉक सिर्फ 22 रन बनाकर आउट हो गए, तो वहीं बवुमा सिर्फ 10 रन बनाकर आउट हो गए। लेकिन ड्वेन प्रिटोरियस ने सिर्फ 13 ही गेंदों पर उनतीस रन जड़ दिया। अपनी पारी में इन्होंने चार छक्के भी जड़े। इसके अलावा फिर रसिन वैन डेर डुसेन आए थे और डेविड मिलर, दोनों खिलाड़ी को परेशानी हो रही थी, लग नहीं रहा था कि ये इतना बड़ा टारगेट चेस कर पाएंगे, लेकिन फिर दोनों ने जो पैर जमाए कि इन्होंने अपनी टीम को विनर ही बना दिया।
रसी वेंडे डुसे ने छियालीस गेंदों पर पिचहत्तर रन जड़ दिया, अपनी पारी में सात चौके और पाँच छक्के लगाए। तो वहीं डेविड मिलर ने इकतीस ही गेंदों पर चौंसठ रन जड़ दिया, अपनी पारी में चार चौके और पाँच छक्के लगाए। इसके बाद दोस्तों टीम इंडिया बहुत आसानी से इस मुकाबले को हार गई, गेंदबाजों की बहुत पिटाई हुई है। इसके बाद ऋषभ पंत का बयान आया और ऋषभ पंत ने साफ कहा है कि हमें KL Rahul की कमी खली है और इसी वजह से हम ये मुकाबला हारे हैं। शायद KL Rahul होते हैं तो शायद आज इंडिया सीरीज का पहला टी ट्वेंटी मुकाबला जीत गई होती। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।